असलाम लेकों असलाम नाजरीन आपका मेजबा नुजार खालिद आपके खिदमत में हाजर है और आप देख रहे हैं वाइस ओफ नेशन था जिसका इंतिजार वो शहकार आगया अगर ये बात कही जाए तो ये घलत ना होगी मेरे अकब में इस वक्त जो काम चल रहा है बलके मेरे अकब में हो खालो है और हम देख रही थे किसिरफ बाती बाती चल रही थी इसा का जाए भाली कर दिया गया है जैसे Green Line बनी वफाकी हुकूमत का बड़ा प्रोजेक्ट था ऐसे ही Red Line और Orange Line जो हैं वह सिंद्ध मश्रूफ शारा है कराची की और यह वह जगह है यह वह रोड है जहां से Red Line जो है वह गुजरा करेगी थोड़ी से आपको Red Line के बारे में कुछ तफसील बता दूं तो 78 बिलियंज का यह प्रोजेक्ट है और इंतहाई बड़ा प्रोजेक्ट है 78 बिलियंज का इसमें जो सिंध गर्मेंट के साथ साथ Asian Development Bank जो है वह तावन कर रहा है इस प्रोजेक्ट को बनानी के लिए और इंतहाई बड़ा प्रोजेक्ट बनानी के लिए क्योंके Green Line से बड़ा प्रोजेक्ट Red Line प्रोजेक्ट है जो के सिंध हुकुमत बना रही है कमोंबेश 26 किलो मीटर का यह सुरजानी टाउन से 99 चौरंगी तक वह इलाका था जिसमें कराची के उस तबके को टार्गेट किया गया कि जो तबका अपोर्ड नहीं कर सकता जो तबका यह करा जाए कि जो तबका बड़ी-बड़ी महंगी लगजरी लाइफ जो है वह अपोर्ड नहीं कर सकता इसी तरीक थोड़ा साब को बता दूं तो यूश्टी रोट पर भी मौझूद ऑनिज़ वफाकी उर्दू यूश्टी है सरसयद यूश्टी है कराची यूश्टी यूश्टी जैसी जो हैं बड़ी-बड़ी जामियाद शामिल हैं जिसकी वज़ज़ से ये प्रोजेक्ट काफी हद अगर यह का जाए कि काम्याबी की का जामिन होगा तो यह बात गलत ना होगी जैसे ग्रीन लाइन था अस्ती हजार लोग जो है कराची के शहरी ग्रीन लाइन में सफर कर रहे हैं और एक आदाद शुमार के मताबिक जिस दिन संडे के दिन कराची में अमूमन चुटी होती ह लेकिन 50,000 लोगों का जो है वो फिगर आया था कि ग्रीन लाइन में संडे के दिन 50,000 लोगों ने जो है वो सफर किया इसी तरही के दे रेड लाइन है और यह रेड लाइन जो है यह जितना भी लाका मैंने आपको बताया है यह सपूरा चॉरंगी से होता हुआ यह पूरी जो है वो फाइदा होगा अब मैं आपको यह बताओ कि जब ग्रीन लाइन आ रहे थी तो असी बसों का बेडा आ रहे हम बड़े हमने उसके बारे में बादगर्श तूनी थी बड़ी मीडिया में उसके बारे में बाते सुनी थी का बेडा अरा और कराची एवाम को इक इंत बड़ा प्रोजेक्ट थर्ड जनर्वेशन बसिस होंगी है हाईब्रेट बसिस होंगी क्योंकि मौहल दोस्क इन्वार्मेंट को इम्रान खान साब भी असिन गवर्मेंट भी पूरी दुनिया अगर यह का जाए के ग्लोबल वार्मिंग से अब निमटने के लिए तयार है यह उसकी तयारियां कर रही है तो यह गलत नहीं होगा तो यह जितना भी प्रोजेक्ट है थर्ड जनर्वेशन बसिस आएंगी और बारा के जो मनसूबा है वो ताकीर का शिकार हुआ है लाजमी लेकिन अब बिलाखिर इस पे काम जो हो शुरू हो गया है 213 बस इसका बेड़ा है लेकिन इसमें कितने लोग सफर करेंगे कितनी कराची के अवाम इसमें सफर करेंगी तो जनाब इसमें एक अंदाजे के मताबिक यहां 35,000 लोग जो हैं वो सफर करेंगे 34, fifteen काड़ोर का शेहर काराची जिसका यह आहम रूट का जा जाए कि मसरूफ रूट है इसमें 300,000 लोग काराची के अवाम सफर करेगा कराची में ठाष्यों कोई निजाम नहीं है धरम बरम में कराची में कराची में ट्रांसपोर्ट का निजाम जो है और लोग छटों पे बैठके सफर कर रहे होते हैं बीच में गौर्ड में असिन कोट ने ओर दिये थे कि जो चिंक्ची रिक्षा हैं उनको बंद कर दिया जाए क्योंकि वहादसात का बहुत ज्यादा शिक यह होँए कि यह फ 2 कराची में बड़ी जामयास की बात करूंगा कराची कि कि सबसे बड़ी युनियुए स्के युस्टी के बद वफा अर्दू इसमें चामिल हैं के लावा सरसयद यूनियस्ट्री भी इसी रूट पर पढ़ती है और इसी रूट पर अगर आप सीधा जाए तो दाउद यूनियस्ट्री भी जनाब इसी रूट पर आएगी तो यह काज है कि स्टुडेंट्स का बहुत ज्यादा फाइदा होगा जो के तलबा तलबात हैं जो यह बया रही है यह आपके लिए आ रही है यह हमारे लिए आ रही है कराची के अवाम के लिए और सिंद हुकुमत का एक एक हैसान एकदाम है 75.000.000 रुपए जो हैं वो सिंद गवश्राइ इसमें कांट्रिब्यूट कर रही हैं इस प्रोजेक्ट को कामयाब तर बनाने के ल प्रोजेक्ट जल्द जल्द शुरू होगा जैसे कि इस पर काम शुरू हो गया है और फिल्ड इसी तरही के ये प्रोजेक्ट जल्द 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 आएंगी ताकि कराची के अवाम जो हैं वो मुस्तफीद हो सकें इसी के साथ अपने मेज़बान उजियर खालिद को अला आफिस